हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ अभी जो चल रहा है big bash league 2022-23 इसका बत्तीसवां मुकाबला मेलबर्न रेनेगेड्स और Hobart Hurricanes के बीच में खेला जाने वाला है। मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा, ये match कब और कितने बजे और कहाँ पे खेला जाएगा, ये जो दोनों टीम इस match में आपस में टकराएंगे इनके Playing11 में से कौन से कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं, ये match जहाँ पे खेला जाने वाला है वहाँ की पिच की रिपोर्ट, इन दोनों टीम की हेड टू हेड की रिपोर्ट और भी बहुत सारा बातें इस वीडियो में हम करने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आप हमारे साथ इस वीडियो में आखिरी तक बने रहिए और यार इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अब यार आगे चलते हैं, मेलबर्न रेनेगेड्स Hobart Hurricanes इनके लास्ट match में कैसा प्रदर्शन करके आए हैं उस रिपोर्ट के ऊपर थोड़ा नजर डाल देते हैं। उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूँ। आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको toss, session, match winner, fantasy team, dream eleven, jackpot match, winner team और भी दुनिया भर का prediction आपको हमारे टेलीग्राम पर ही मिलने वाला है। वीडियो पर दोस्तों हम कुछ ही prediction दे पाते हैं, असली prediction तो हमारा टेलीग्राम पर आता है। match शुरू होने के एक दो घंटे से पहले ही हमारा अपडेट टेलीग्राम पर आ जाता है। बहुत सारा बंदे हमारे टेलीग्राम पर बहुत सारा प्रॉफिट कमा रहे हैं, आप क्यों पीछे रह गए हैं? जल्दी से हमारा टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना यार, बेल आइकन को भी क्लिक कर देना और हमारे इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना। आपके लाइक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, आपको बहुत सारा प्रॉफिट हो ऐसा ऐसा रिपोर्ट आपके लिए ढूंढ के लाने के लिए। अब दोस्तों चलिए इन दोनों टीम की पिछले रिपोर्ट को देख लेते हैं। अब दोस्तों वीडियो में आगे चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों ये match आपको इंडियन टाइम के हिसाब से 7 जनवरी 2023 शनिवार के दिन बारह बजकर पैंतीस मिनट पे शुरू होता हुआ आपको दिखेगा। दोस्तों आप यहाँ पे एक बार देखेंगे तो मेलबर्न रेनेगेड्स और Hobart Hurricanes इस सीजन में एक एक बार अपने सामने भिड़ चुके हैं। उस वाली match में Hobart Hurricanes पहले पारी खेलते हुए बीस ओवर में दस विकेट खो के एक सौ बाईस रन ही बना पाए थे और यार वहीं पे मेलबर्न रेनेगेड्स उसी एक सौ बाईस रन को पीछा करते हुए गिरते संभलते बहुत कोशिशों के बावजूद उन्नीस दशमलव दो गेंद के अंदर इनका दस विकेट खो के एक सौ चौदह रन ही बना पाए थे। उस वाली match में Hobart Hurricanes ने बढ़त हासिल कर लिए थे। पॉइंट टेबल की पोजीशन में Hobart Hurricanes छह नंबर पे आते हैं और यार मेलबर्न रेनेगेड्स आठ नंबर पे आते हैं। अब यार आगे चलिए दोनों ही टीम की कैप्टन कौन कौन रहने वाले हैं उनके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों मेलबर्न रेनेगेड्स की कैप्टन है एरन फिंच। ये बेहतर कैप्टन के साथ साथ शानदार बल्लेबाज भी है। इन्होंने big bash league के टोटल 95 मैचेस खेल चुके हैं। इसमें से 94 इनिंग्स खेलते हुए तीन हजार पचपन रन बना चुके हैं और इनका जो हाई स्कोर 111 देखने को मिला है। और एक बार Hobart Hurricanes की कैप्टन की बात करेंगे तो इनके कैप्टन है मैथ्यू वेड। मैथ्यू वेड बहुत बेहतरीन कैप्टनशिप, लाजवाब बल्लेबाज भी है। बहुत सारे मैचेस में इनका बल्ला गेंदबाजों के गेंद पर भारी पड़ते हुए देखने को मिला है। इन्होंने बिग बैश के टोटल 92 मैचेस खेल चुके हैं, 88 इनिंग्स खेलते हुए तेईस सौ उनानवे रन बना चुके हैं। इनका हाई स्कोर 130 देखने को मिला है। दोस्तों अब पिच रिपोर्ट के ओर चलते हैं, जान लेते हैं ये match कौन सी मैदान में खेला जाएगा। दोस्तों ये match Docklands Stadium में खेला जाएगा। ये मैदान मेलबर्न रेनेगेड्स की घर का मैदान है, मतलब कि इनका होम ग्राउंड है। इस मैदान पर big bash league के टोटल 57 मैचेस खेले जा चुके हैं, उसमें से 28 मैचेस डिफेंड हुआ है और 28 मैच चेस भी हुआ है। दोस्तों इस मैदान की जो हायर स्कोर है दो तेईस रन है। यहाँ का जो लोएस्ट स्कोर है सत्तावन है। पिछले सीजन 2021-22 में जो big bash league खेला गया था उसमें से इस वाली मैदान में आठ match खेला गया था। उन आठ match में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम पांच match में बढ़त हासिल किए हैं, बाकी तीन match सेकंड बैटिंग करने वाली टीम बढ़त हासिल किए हैं। इस मैदान में अभी का जो 2022 और 23 का big bash league चल रहा है, इसी सीजन में यहाँ पे दो match खेले जा चुके हैं। उन दोनों के दोनों match डिफेंड हुआ है, अभी तक एक भी match चेस नहीं हुआ। अब यार चलिए पिच के बिहेवियर को देख लेते हैं, ये किसके लिए कैसा साबित होने वाला है। दोस्तों ये पिच दोनों ही के लिए सुइटेबल है। बल्लेबाज यहाँ पे बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, गेंदबाजों को यहाँ पे शानदार प्रदर्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको यहाँ पे 20 ओवर तक का जो एवरेज स्कोर 160 देखने को मिलेगा। अब यार बात कर लेते हैं इस match के सेशन के बारे में। ये सारे सेशन आपको आगे चल के match में बहुत सारा प्रॉफिट दिलाने में बेहतर कारगर साबित होगा। दोस्तों आपको पहले का जो छह ओवर पावर प्ले का रहता है उसमें पैंतीस से अड़तीस रन देखने को मिल सकता है। दस ओवर तक आपको साठ से पैंसठ की स्कोर देखने को मिलेगा। पंद्रह ओवर तक एक सौ दस से एक सौ पंद्रह की स्कोर देखने को मिलेगा। बाकी आखिरी के बीस ओवर तक लगभग आपको एक सौ साठ से एक सौ पैंसठ की स्कोर बनते हुए दिखेगा। दोस्तों इस बाउंड्री के एक सेफ स्कोर है। इस स्कोर को पहले इनिंग्स में जो भी टीम बना लेगा उस टीम का इस match में जीतने का चांस 80 से 90 परसेंट बढ़ जाएगा। मतलब कि यहाँ पे पहले इनिंग्स में 170 का स्कोर बना लो और यार उस match को अपने मुट्ठी में कर लो। अब दोस्तों बाउंड्री के डायमेंशन को देख लेते हैं। दोस्तों ये बाउंड्री मीडियम रेंज की बाउंड्री है। बाउंड्री का जो स्ट्रेट बाउंड्री है, मतलब जो सामने का बाउंड्री अड़सठ मीटर का है, बहत्तर मीटर यहाँ का ऑफ साइड की बाउंड्री है, चौहत्तर मीटर यहाँ का डीप मिड विकेट है। अब यार आगे चलते हैं, ये जो दोनों टीम इस match में आपस में भिड़ेंगे इनके Playing11 में से कौन से कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं इनके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप मेलबर्न रेनेगेड्स की Playing11 को देखोगे तो इनके Playing11 से आपको दिखने वाले हैं Martin Guptill, Sam Harper, Aaron Finch, Shaun Marsh, Jonathan Bell, Mackenzie Harvey, Will Sutherland, Akeal Hosein, Tom Rogers, Kane Richardson और आखिरी में आपको दिखेंगे मुजीब उर रहमान। अब यार Hobart Hurricanes की Playing11 को देखेंगे तो इनके Playing11 में से आपको दिखेंगे Kelby Jebel, Ben McDermott, Matthew Wade, Jack Crawley, Tim David, Asif Ali, Mitchell Owen, Faheem Ashraf, Nathan Ellis, Patrick Dolly और लास्ट में रिले मेरेडिथ खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब दोस्तों इन दोनों टीम के हेड टू हेड की क्या रिपोर्ट है इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों इन दोनों टीम की हेड टू हेड की हिस्ट्री ये बयां करती है। इन दोनों टीम के बीच में टोटल दस match खेले जा चुके हैं। उन दस match में से Hobart Hurricanes ने सात match में बढ़त हासिल किए हैं और यार मेलबर्न रेनेगेड्स ने तीन match में बढ़त हासिल किए हैं। इन दोनों ही टीम के बीच में जो लास्ट के पांच match में आमना सामना हुआ था उन पांच match में से Hobart Hurricanes ने चार match में बढ़त हासिल किए हैं, बाकी मेलबर्न रेनेगेड्स ने एक match में बढ़त हासिल किए हैं। अब दोस्तों समय आ गया है इन दोनों टीम में से इस match को कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में जानने की। यहाँ पे दोस्तों हमने दोनों ही टीम के पिछले match की रिपोर्ट देख लिए, दोनों ही टीम की कैप्टन को देख लिए, पिच की रिपोर्ट को देख लिए, दोनों ही टीम की Playing11 को देख लिए, दोनों ही टीम की हेड टू हेड को देख लिए। इन सारे चीज को देखने के बाद ये तो श्योर हो जाता है Hobart Hurricanes इस match को जीतते हुए आपको दिखेगा। दोस्तों हमने तो हमारा विनर टीम दे दिए हैं, आप लोगों का क्या राय है हमारा कमेंट बॉक्स में आपका कीमती राय जरूर देना। आप दोस्तों हमारे साथ वीडियो में यहाँ तक आए थे इसलिए आपको धन्यवाद। हमारे इस वीडियो को एक लाइक भी कर देना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।